हे ब्यूटिफल पीपल असलाम लेकुम वेलकम बैक टू मादीना खान व्लॉक्स आप सब ठीक होंगे खेड़ेत से होंगे तो हम जा रहेते हैं शादी में शादी में जाने से पहले लेकिन मुझे लग गई थी भूख मैंने फटा फटा फट से एक अपड़े चेंज करने के मैंने फटा फटा फट से बनाई मैंगी क्योंके यार शादी का खाना बहुत लेट मिलता है अजकल इसलिए यह शादी थी मेरे मामू के फ्रेंड की मतलब बहुत खास फ्रेंड है बहुत सालों से उनकी फ्रेंडशिप है तो पहले हमें भी इंविटिशन मिला था लेकिन प लोगों को आना पड़ेगा सो फिर हमने सोचा के ठीक है सामने मतलब कोई इतना रिक्वेस्ट कर रहा है तो फिर हमें जाना चाहिए and to be very honest I appreciate when someone say के I want you to come rather than you can come if you want so फिर मैंने भी ममी को बोला कि नहीं ठीक है हम जाके आते हैं so मैं जटपट से मैंने फिर तयार भी मैंने थोड़े सा touch up नहीं obviously make up किया फिर हम निकल गए और मालवनी में इतनी ट्राफिक होती है ना कि literally हमें पूरे दो घंटे लग गए मालवनी से वर्सवा पहुचने के लिए और I think उस दिन कुछ संदल वगेरा जा रहा था उस वज़े से हमें लोखनवाला के साइट बहुत जादा ट्राफिक मिल गए थी मुझे नहीं पता कि आज कल के मुसल्मान किसके बतायवे रास्ते पे चल रहें ये हमारे नभी का दिन नहीं है कि ट्राफिक जाम करना दूसरों को अजियत देना रोड पे ढोल बजाना नाचना गाना ये सब आप मैं इसके उपर ज़्यादा कुछ नहीं बोलना चाहती लेकिन ये हमारे नभी क बताया रास्ता नहीं है बिल्कुल भी नहीं फिर जैसे तैसे हम शादी में पहुझ गए ये मेरे कजन ने वीडियो रिकॉर्ड करके दिया मुझे मेरे मामू के बेटे ने क्योंकि मैं आपिसली इतना चलते चलते वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाती हूँ अभी मेरी प्रैक कि शकले चेंज हो गई है कोई मोटा हो गया है कोई पतला हो गया है सो बहुत सारे लोग मतलब बहुत पुराने पुराने लोग मिले शादी में क्योंकि मैं बच्पन में बहुत जादा मेरी नानी किया और खाला किया रहती थी तो और ये शादी भी उसी एरिया की थी सो बहुत सालों के बाद देखा मैंने सब को कुछ लोग मुझे पहचान पा रहे थे कुछ नहीं पहचान पा रहे थे कुछ मेरी मम्मी के वज़े से मुझे पहचान पा रहे थे फिर अबिस ने शादी में जिस काम के ले गए थे वहाँ पे हम सब गए और जब मैं वहाँ से चल के जा रही थी न मुझे ऐसे लोग देख रहे थे मुझे सच में सेलिब्रेटी वाली फीलिंग आ रही थी यार मतलब अगर मैं वॉकर लेके चलती हूँ इसका मतलब क्या है मैं कुछ अनोखी हूँ पता नहीं I don't know मुझे लोग ऐसे क्यों देखते ह है क्या समझते है क्या बोलना चाहते मुझे नहीं समझ में आता लेकिन लिटरली मुझे सेलिब्रेटी वाली फीलिंग आती है जब लोग मुझे ऐसा देखते है तो क्योंकि लिटरली वहाँ पर न मैं ऐसा चल रही थी और आसपास के लोग सामने के लोग ऐसा मुझे देख वादान मोच्छ द्धाला का टता रात को सोते सोते हमें दो बज गए and yeah that was pretty much it I am gonna see you guys next time bye take care Allah afeez